जय भीम द न्यूज़ बीक की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। राष्ट्रपति Droupadi Murmu Ram Mandir में दर्शन करने के लिए गई। उन्होंने गर्भगृह के भीतर खड़े होकर राम की पूजा की, जिसकी तस्वीरें सामने आने के बाद बहुत से दलित बहुजन लोग खुशी जाहिर कर रहे हैं कि एक आदिवासी महिला को आखिरकार गर्भगृह में दाखिल होने का अधिकार मिला। क्या ये तस्वीरें खुश होने की है? क्या मंदिर में जाने भर से हमें खुश हो जाना चाहिए? इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ द न्यूज़ बीक के संपादक Sumit Chauhan आज हमारे साथ हैं। तो सुमित, राष्ट्रपति के मंदिर जाने को आप कैसे देखते हैं?
बहुत बहुत शुक्रिया मोहित ये खास चर्चा का आयोजन करने के लिए और बहुत कहें कि इंटरेस्टिंग विषय है। और राष्ट्रपति महोदया को पहली बार मुझे लग रहा है गर्भगृह में जाने की परमिशन भी मिली, क्योंकि उससे पहले आपको याद होगा कि जब दिल्ली में वो एक मंदिर में गई थी, बद्रीनाथ के मंदिर में वो गई थी, तो उनको गर्भगृह में जा दाखिल होने की एंट्री नहीं दी गई थी और वो बाहर से ही पूजा की गई थी। जबकि बीजेपी के जो नेता थे जब वो गए थे तो उनको अंदर जाके गर्भगृह में पूजा करने को मिला था और राष्ट्रपति के बारे में पुजारियों ने भी कह दिया था कि वो भले ही राष्ट्रपति हों, लेकिन क्योंकि आदिवासी हैं इसलिए उनको गर्भगृह में नहीं जाने दिया जाएगा। लेकिन इस बार एक नई शुरुआत हुई है कि ram mandir के गर्भगृह में राष्ट्रपति महोदया गई हैं और उन्होंने पूजा पाठ की है। तो ये जो राम भक्त हैं, जो धार्मिक रूप से आस्था रखते हैं, जो हिंदू धर्म में आस्था रखते हैं, उनके लिए तो ये लगता है कि भाई अच्छी बात है राष्ट्रपति अंदर गई हैं। लेकिन जो सामाजिक न्याय के लोग हैं, जो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को मानते हैं, जो बिरसा फूले अंबेडकर को मानने वाली विचारधारा के लोग हैं, उनके लिए क्योंकि मंदिर मस्जिद की कोई लड़ाई रही नहीं है, तो उनको जब वो देखते हैं इस चीज़ को कि भाई राष्ट्रपति महोदया जो हैं वो अगर किसी पीड़ित व्यक्ति के पास जाएं जो जातिवाद का शिकार है या जिसके साथ में कोई अन्याय हुआ है, उसके पास में जाएं, मंदिर जाने की जगह अगर उसके पास जाके उसका भला करें, उसको न्याय दिलाने का काम करें, प्रशासन को कहें कि उसके लिए काम करें, तो वो हमारे लिए ज़्यादा सुखद होगा, ज़्यादा एक कहें कि न्यायप्रिय बात होगी।
जी।
लेकिन राष्ट्रपति महोदया की अपनी आस्था है, उनका अपना एक विचार है, क्योंकि वो धार्मिक रूप से आस्था रखती हैं और जब उनको राष्ट्रपति का ऐलान किया गया था तभी वो मंदिर में गई थी और उसके बाद हम देखते हैं कि वो तमाम मंदिरों में जाती हैं।
जी।
लेकिन ये निश्चित तौर पे एक नई शुरुआत ज़रूर है और चूँकि चुनावी माहौल है तो एक नया संदेश देने की कोशिश भी की गई है कि राष्ट्रपति महोदया वहाँ पर गई हैं और इस चर्चा में आगे इस पर हम और बात करेंगे। लेकिन राष्ट्रपति के मंदिर जाने से दलित बहुजन समाज को कुछ हासिल नहीं होगा।
जी।
सवाल ये है कि क्या राष्ट्रपति महोदया जब मंदिर में चली गई हैं तो क्या उन पे होने वाला उत्पीड़न बंद हो गया है? क्या आदिवासी समाज के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं वो बंद हो गई है?
हम्म हम्म
क्या उनकी जल जंगल ज़मीन की जो लड़ाई है वो मजबूत हुई है?
हम्म हम्म
क्या आदिवासी महिलाएं जो कि यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट कहती है कि वो सवर्ण महिलाओं के मुकाबले चौदह साल पहले मर जाते हैं क्योंकि वो कुपोषित होती हैं, उनके पास में जो है सैनिटेशन की सुविधाएँ नहीं होती, उनके पास में अच्छा खाना पीना नहीं होता, तमाम तरीके की सुविधाएँ नहीं होती और वो चौदह साल पहले मर जाती हैं। तो क्या मंदिर में जाने से वो सब समस्याएं दूर हो जाएंगी जो दलित बहुजन समाज के ऊपर उत्पीड़न है? आप देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब दो हज़ार में प्रधानमंत्री बने थे उस समय भारत में जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं उनके ऊपर जो उत्पीड़न था उसके चालीस हज़ार मामले दर्ज होते थे साल में।
जी जी।
और अब जो 2024 की हम बात करें तो पिछले साल के जो आंकड़े हैं 2022 का अगर मैं आपको डेटा बताऊं तो सत्तावन हज़ार से ज़्यादा मामले दर्ज हुए हैं। तो लगातार उत्पीड़न बढ़ा है। तो जो दलित बहुजन समाज पे जो उत्पीड़न है उसकी वारदातें लगातार बढ़ी हैं, उसमें तो कोई कमी नहीं आने वाली। तो मंदिर मस्जिद की हमारी कोई लड़ाई नहीं है। राष्ट्रपति महोदया की अपनी आस्था है, चली जाएं, जिस मंदिर में जाएं वो जाएं। सवाल ये है कि क्या ऐसे मंदिरों में दलित बहुजन समाज के लोग जिस वर्ग से राष्ट्रपति महोदया आती हैं उसके पुजारी बन सकते हैं क्या? क्या किसी आदिवासी को ram mandir का पुजारी बनाया जा सकता है?
जी जी
क्या किसी दलित व्यक्ति को, शेड्यूल कास्ट के व्यक्ति को या ओबीसी समाज के व्यक्ति को हम जो हैं ram mandir में पुजारी नियुक्त कर सकते हैं? क्योंकि ram mandir का पुजारी होना मतलब उसके पूरे कामकाज को देखना, उसकी तिजोरी को देखना, क्या चढ़ावा चढ़ रहा है, तमाम दुनियादारी जा रही है वहाँ पे, सब कुछ हो रहा है, लाखों करोड़ों का उसमें चढ़ावा चढ़ रहा है, वो किन लोगों के पास जा रहा है, कौन उसकी, उसको खर्च करने की प्लानिंग करेगा, कहाँ वो खर्च किया जाएगा, उसमें भी हिस्सेदारी होती है। तो ये हमारा कहना है कि क्या राष्ट्रपति महोदया की जिस बिरादरी से राष्ट्रपति महोदया हैं हमारी, वो हमारे लिए बहुत सम्मानित हैं, आदिवासी समाज से हैं, क्या कि क्या कोई आदिवासी समाज का व्यक्ति मंदिर में पुजारी बन सकता है? ये सवाल अहम हो जाता है। तो मुझे लगता है कि मंदिर से जाने से तो कुछ हासिल व्यक्तिगत तौर पे तो समाज को नहीं होगा।
बिल्कुल। जी बिल्कुल सुमित। सुमित, हम कई सारे हिंदू मंदिरों में देखते हैं कि मंदिरों के बाहर से तो आप दर्शन कर सकते हैं, लेकिन मंदिरों के गर्भगृह में जाने की आपको अनुमति नहीं होती।
हम्म। जी।
तो ये क्यों होता है और इसको मतलब आप किस तरीके से देखते हैं, ऐसा क्यों किया जाता है?
ये बहुत ज़रूरी सवाल है मोहित, क्योंकि देखिए आप दुनिया के बाकी धार्मिक प्रतीकों को जब देखेंगे, दुनिया के बाकी धार्मिक स्थलों को देखेंगे, चाहे वो गुरुद्वारा हो, मस्जिद हो या चर्च हो या बौद्ध विहार हो या जो बाकी भी और भी छोटे मोटे धर्म हैं, उन सब के धार्मिक स्थलों को आप देखेंगे तो वहाँ पूरी जनता को जाने की इजाज़त होती है, वो जनता पूरे अंदर दरबार तक जाती है।
जी जी।
लेकिन ये सिर्फ हिंदू धर्म में ही ऐसी चीज़ है कि जो जहाँ पर देवी देवता की मूर्तियाँ रखी जाती हैं, वो उसको गर्भगृह बुलाते हैं, वहाँ पर लोगों को जाने की इजाज़त नहीं होती है। लोग दूर से दर्शन करते हैं, वो बाहर से ही एक कोई बैरिकेडिंग कर दी जाती है या कुछ दरवाज़ा लगा दिया जाता है कि आप आएँ, दर्शन करें, बाहर ही रहें, अंदर नहीं जा सकते। तो हिंदू धर्म में गर्भगृह में जाने की इजाज़त सिर्फ चंद जाति के लोगों को है, जो पुजारी होते हैं, जो ब्राह्मण खासकर, और तो कोई पुजारी बन नहीं सकता, सिर्फ ब्राह्मण बन सकता है वेदों के हिसाब से।
जी। जी। जी।
तो जो ब्राह्मण होते हैं वही उसके अंदर रहते हैं, वही उसके मूर्ति के आसपास रहते हैं। और आप ये भी ध्यान रखें कि ज़्यादातर धार्मिक स्थलों पर फोटोग्राफी भी मना होती है, वीडियोग्राफी भी मना होती है।
यस यस जी जी।
लोग बोलते हैं कि आप मूर्ति की फ़ोटो नहीं खींच सकते, आप उसकी वीडियो नहीं बना सकते। और ये जब चीज़ें ऐसी पाबंदियाँ होती हैं, गर्भगृह में नहीं जा सकते, वीडियो नहीं बना सकते, फ़ोटो नहीं बना सकते, जबकि आप देखें दुनिया भर की जगह पर लाइव स्ट्रीमिंग होती है, वो खुला होता है। तो ये पाबंदी जब लगती है तो शंका उत्पन्न होती है कि ऐसा क्यों है, हिंदू धर्म में ऐसा भला क्यों किया जाता है।
जी।
अब इसके पीछे का एक उदाहरण मैं आपको देता हूँ।
उस उदाहरण से शायद आपको अंदाज़ा हो कि गर्भगृह में एंट्री क्यों नहीं दी जाती, खासकर दलित बहुजन समाज के लोगों को तो बिल्कुल वहाँ पर मनाही होती है।
हम्म हम्म।
तमिलनाडु के सलेम में एक मामला हुआ, कुछ ये पिछले साल का ही मामला है, और उसमें एक मंदिर था, हिंदू मंदिर था, और उस मंदिर की पूजा पाठ वहाँ पर की जा रही थी और उसमें विवाद हुआ तो उसके बाद वो मद्रास हाई कोर्ट में वो मामला गया।
जी।
मद्रास हाई कोर्ट ने उसमें जांच करवाई तो उस मंदिर में ये पाया गया कि जिस मूर्ति को वो वहाँ के देवता बता के, हिंदू धर्म के देवी देवता बता के पूजा जा पूजा पाठ कर रहे थे, वो दरअसल तथागत बुद्ध की मूर्ति थी।
जी। जी, वो हमने भी देखा था।
वो खबर भी हमारे यहाँ न्यूज़ बीक पर हम लोगों ने चलाई थी।
हम्म।
वो वो जो है तथागत बुद्ध की मूर्ति थी और फिर वो मद्रास हाई कोर्ट ने उस पर बैन लगाया कि हिंदू लोग यहाँ पूजा नहीं कर सकते, आप इसको देवी देवता बता के आप झूठ बोल रहे हैं, इस पर पूजा नहीं कर सकते। उन्होंने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को उस मंदिर को हैंडओवर किया कि आप आप इसकी रख रखाव कीजिए, ये तथागत बुद्ध की मूर्ति है और ये पुरातत्व की इसकी महत्वता है क्योंकि ये बहुत पुरानी मूर्ति है।
जी। हम्म हम्म।
तो आप देखें बहुत सारे मंदिरों में, तमाम मंदिरों में इस बात के आरोप हैं, चाहे वो काला ram mandir हो या फिर अयोध्या में भी इस विवाद को लेके पिटिशन भी फाइल हुई थी कि वो साकेत भूमि जो है वो तथागत बुद्ध की भूमि है।
हम्म हम्म।
हालांकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने उसको रिजेक्ट कर दिया और बौद्धों का जो पक्ष था उसको सुना ही नहीं गया। और भी तमाम जो मंदिर हैं उसमें ये दावा किया जाता है कि वहाँ पर जो मूर्तियों की पूजा की जाती है वो दरअसल तथागत बुद्ध की मूर्तियाँ हैं। इसलिए आप देखें कि मूर्तियों का मेकअप किया जाता है बाकायदा, मूर्तियों की साज सज्जा की जाती है, उनको मुकुट बना पहना दिया जाता है, उनको चमकीले कपड़े पहना दिए जाते हैं, तमाम तरीके के आभूषण ऐसे पहना दिए जाते हैं कि आपको सिर्फ वो चेहरा दिखता है जिसको वो मन मुताबिक मेकअप करके सजा के डिज़ाइन करके दिखाते हैं, बाकी आप उसको देख के अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि वो मूर्ति किसकी है।
हम्म हम्म। जी। जी। जी।
और ये तमाम वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होते हैं। आपने पिछले दिनों कुछ वीडियो देखे होंगे जिसमें एक तथागत बुद्ध की मूर्ति को सजावट करके उसमें जो है कुछ नए कपड़े पहना के और उसको साज सज्जा करके उसको देवी की मूर्ति बनाते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर आया था, वो हमारे दर्शक भी देख सकते हैं।
जी।
और उसमें ये बताया गया है कि कैसे तथागत बुद्ध को देवी बना के पूजा जाता है। कहीं पे तथागत बुद्ध को शनिदेव बता दिया जाता है कि ये तो शनिदेव है, कहीं पे कोई लोकल बाबा बता देते हैं, कभी कोई उनको शिव बता देता है, कभी कोई कुछ और बता देता है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो तथागत बुद्ध की बहुत सारी मूर्तियाँ अगर सही से उनकी कहीं की पहचान की जाए और इन तमाम मंदिरों में जो मूर्तियां रखी हुई हैं अगर उनको सही से परखा जाए तो आपको तथागत बुद्ध के साक्ष्य मिलते हैं।
जी।
क्योंकि तथागत बुद्ध का आप देखेंगे कि उनके सिर की एक बनावट है, वो जिस तरह से उनके बाल हैं, घुंघराले बाल हैं, या वो शेल उन पे लगी हुई हैं, या जिस तरह की उनकी मुद्राएं हैं, किस तरह से वो बैठे हुए हैं, वो उनकी खास मुद्राएं हैं जिनका हिंदू धर्म से कोई लेना देना नहीं है।
यस। हम्म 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 हम्म। जी।
लेकिन वो तमाम तरीके की जो मूर्तियां तथागत बुद्ध की मिली हैं उनको वो सजा के, दुपट्टा डाल के, चमकीली चुनरी उनको उड़ा के, कपड़े पहना के, वो कभी कोई देवी बना लेता है, कभी कोई देवता बना लेता है। और मुझे लगता है कि यही एक वजह है कि तथागत बुद्ध के बारे में लोगों को ना पता चल जाए, उनकी पोल पट्टी ना खुल जाए, इसीलिए वो गर्भगृह में नहीं जाने देते।
जी।
वरना भगवान को किस चीज़ का डर है भाई? आप कहते हैं कि भगवान तो सर्वशक्तिमान है, तो उन्हें किसी के फ़ोटो खींचने से क्या डर है, वीडियो बनाने से क्या डर है?
बिल्कुल।
आप उनके अंदर क्यों नहीं जाने दे रहे? आप एक जब देखिए आप उनको आरती करते हैं या उनके कपड़े चेंज होते हैं तब भी वो आ, उसको पर्दे को गिरा देते हैं कि अभी कपड़े चेंज कर रहे हैं मूर्ति के, पर्दा गिरा देते हैं।
जी जी जी, वो बिल्कुल सिक्रेसी में किया जाता है वो सब।
जनता सीक्रेसी में किया जाता है, किसी को पता भी नहीं चलने देते कि अंदर क्या हो रहा है, वो खुद ही करते हैं।
राइट।
और ये इस बात की बिल्कुल गुंजाइश है, बौद्ध जो धर्म के जानकार हैं, तथागत बुद्ध के जो जानकार हैं, उन लोगों का आरोप है कि इस देश के बड़े-बड़े मंदिरों में, मठों में, आप देखिए सोमनाथ का मंदिर जिसको इतना बड़ा तीर्थ स्थान माना जाता है हिंदू धर्म में, उस मंदिर के नीचे बारह मंजिला बौद्ध विहार निकला।
हम्म हम्म हम्म। जी। जी।
ये तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है, ये हम आपको कोई फेक रिपोर्ट नहीं बता रहे हैं। फेक न्यूज़ फैलाना अपराध है, इसलिए हम कोई आपको <laughs> फेक न्यूज़ नहीं फैला रहे हैं, कोई फैक्ट चेक कर रहे हैं, एकदम आपको तथ्य बता रहे हैं।
बिल्कुल।
आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट कहती है कि सोमनाथ में जो मंदिर है उसके नीचे चट्टान के नीचे बारह मंजिला बुद्ध विहार है। तमाम गुफाएं मिली हैं जहाँ पर बुद्ध विहार के होने के, आप और मैं तो modi के गाँव भी गए थे, वहाँ पे हमने रिपोर्ट
जी। जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, हमने तो काफी सारी जगहों पे ऐसा चीज देखा है।
बिल्कुल, और काफ़ी सारी रिपोर्टिंग की कि कैसे ज़मीन खोदे तो वहाँ से बुद्ध विहार निकलते हैं, तथागत बुद्ध के अवशेष निकलते हैं।
हम्म।
और ये बार बार
इनफैक्ट वहां पर भी उन्होंने एक मंदिर का जो है छोटी सी जगह पे कॉर्नर्स में मंदिर एक छोटा सा खुद से ही बना दिया है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये ये तो अप्रोप्रिएशन इनका होता है मोहित कि ये कहीं पे लाल पत्थर रख दो, उसके ऊपर वर्क लगा दो, उस पर चुनरी लगा दो, नारियल रख दो, और बहुत आसान है मतलब अप्रोप्रिएट कर लेना कि ये तो हमारे देवता हैं, ये तो हमारे कोई महात्मा हैं, और उस तरह से जो हैं ये उनको अपना बनाने की कोशिश की जाती है।
राइट। हम्म।
और तथागत बुद्ध को इन्होंने वैसे भी विष्णु का अवतार घोषित करने की कोशिश की, ram mandir में भी वो जो मूर्ति लगी है उसमें भी उनको नौवें अवतार के तौर पर दिखाया गया है। लेकिन वही है कि हम तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को मानते हैं। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर अपनी बाईस प्रतिज्ञाओं में कहते हैं कि जो तथागत बुद्ध को राम का अवतार मानता है, विष्णु का अवतार मानता है, मैं उसको पागलपन और झूठा प्रचार मानता हूँ, और मैं राम कृष्ण तथा इनको कभी देवता नहीं मानूंगा, मैं ब्रह्मा विष्णु महेश गौरी गणपति की पूजा नहीं करूंगा।
जी। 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 जी।
तो हम तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को मानने वाले लोग हैं, उनकी बाईस प्रतिज्ञाओं पर यकीन रखते हैं, उन्होंने जो कहा है उसी पर यकीन रखते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि हम तो इन सब में नहीं पड़ेंगे, लेकिन हाँ, इन मंदिरों के गर्भगृह की ज़रूर जांच होनी चाहिए, ज़रूर मूर्तियों की परख होनी चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ हमारे साथ धोखा नहीं है, सिर्फ बौद्ध धर्म के मानने वाले लोगों के साथ धोखा नहीं है, ये हिंदू धर्म के जो लोग हैं उनके साथ भी धोखा है कि उनको ये बताया जा रहा है कि ये तो आपके देवता हैं और वह हैं तथागत बुद्ध, तो उनके साथ भी खिलवाड़ है, उनकी आस्था के साथ भी खिलवाड़ है।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये सिर्फ हमारे साथ नहीं है, आपकी आस्था के साथ भी आपको भी बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि अ, हमारे तथागत बुद्ध की पूजा देवी देवता बना के करवाई जा रही है आपसे, तो आपको भी इस पर सवाल उठाना चाहिए। और यही वजह कि जाने नहीं देते हैं गर्भगृह में।
जी। सुमित, आपने बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की बात की।
जी।
आ, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने भी मंदिर आंदोलन किया था, आपको याद हो।
हम्म हम्म।
आ, उन्होंने काला ram mandir में एंट्री के लिए जो है आंदोलन किया था, तो फिर मंदिर जाने में क्या दिक्कत है?
जी। हम्म। आ, ये लॉजिक बहुत बार आ, हमारे समाज के लोग देते हैं। और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के जो शुरुआती आंदोलन है उसमें कालाराम मंदिर आंदोलन है।
हम्म। जी जी जी।
और कालाराम मंदिर आंदोलन में एंट्री के लिए, बल्कि मंदिर आंदोलन के एंट्री के लिए उन्होंने कई साल तक आंदोलन किया है। ऐसा नहीं कि वो थोड़े समय के लिए था, लंबे समय तक आंदोलन चलता रहा।
जी।
और कालाराम मंदिर आंदोलन पे तो एकदम मुठभेड़ की स्थिति आ गई थी कि जो ब्राह्मणवादी लोग थे वो उन पर हमला करने के लिए रेडी हो गए थे और एक मुठभेड़ हुआ, झड़प हो गई, तमाम तरीके के वहाँ पर टकराव देखने को मिले थे।
हम्म हम्म।
लेकिन बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर, इंटरेस्टिंग बात ये यहाँ पर समझने की है मोहित, कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने मंदिर आंदोलन के लिए कोशिश की, मंदिर एंट्री के लिए आंदोलन किया, लेकिन वो कभी मंदिर नहीं गए।
जी।
वो खुद मन, मंदिर में उन्होंने एंट्री नहीं की कालाराम मंदिर में, जिसमें वो आंदोलन के लिए वहाँ पर इकट्ठा हुए थे। दरअसल समझने वाली बात ये है कि धर्म के नाम पर जनता ज़्यादा एकजुट होती है। धर्म के नाम पर लोगों के दिलो दिमाग में जल्दी से आप अपनी बात पहुंचा सकते हैं।
जी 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 जी।
और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर भी शायद इस बात को बहुत अच्छे से समझते थे। और उस समय लोगों को ये समझाना कि आप ये कह रहे हो कि भाई सब बराबर हैं, लेकिन ये तो आपको मंदिर में जाने नहीं देते, या आपको हिंदू कहते हैं। अछूत लोगों को बाबा साहेब समझाते हैं कि ये जब आपको ये कहते हैं कि भाई आप तो हमारे भाई बहन हैं, लेकिन आपको मंदिरों में जाने नहीं देते हैं, तो इसका मतलब ये आपसे भेदभाव करते हैं, या आपको छोटा मानते हैं। तो वो अछूतों को एकजुट करने के लिए कामयाब हुए, उनको इकट्ठा करने के लिए, उनको आंदोलन के लिए मनाने के लिए तैयार करने में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को इससे मदद मिली।
जी।
और वो देश दुनिया को ये बताना चाहते थे कि कैसे भारत के जो अछूत लोग हैं उनके साथ में अमानवीय व्यवहार किया जाता है, उनको सार्वजनिक तालाबों से पानी नहीं पीने दिया जाता, उनको स्कूलों में पढ़ने नहीं दिया जाता, उनको जो सार्वजनिक रास्ते सड़क है उनसे नहीं चलने दिया जाता, वो संपत्ति नहीं जुटा सकते, बाल नहीं कटवा सकते, ना ही उनके बाल नहीं काटता, धोबी उनके कपड़े नहीं धोता, ब्राह्मण जो है उनको टच नहीं करता, क्षत्रिय जो है उनको टच नहीं करता, अछूत मान के रखता है, उनको जो है मंदिरों में एंट्री नहीं मिलती।
जी। हम्म हम्म।
तो ये अंग्रेजी सरकार को दुनिया को बताने की कोशिश थी बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की कि देखो ये हमारे साथ कितना अन्याय करते हैं, आप अगर सही हमको समान मानते हैं तो क्यों नहीं जाने देते, क्या बुराई है।
जी। जी।
तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने उस अवसर को एक हथियार की तरह से इस्तेमाल किया बाबा साहेब ने, और मंदिर आंदोलन को कामयाब बनाया। और उसके बाद आप देखें कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने ज़िंदगी में कभी मंदिर आंदोलन नहीं किया।
वो आंदोलन कालाराम मंदिर और उस समय के जो आंदोलन थे शुरुआती दौर के, उसके बाद बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी पूरी ज़िंदगी में आप देखिए कभी भी किसी मंदिर में एंट्री के लिए उन्होंने कोई आंदोलन नहीं किया, बल्कि वो ये तक कह देते हैं कि मैं हिंदू के रूप में पैदा ज़रूर हुआ हूँ लेकिन मैं हिंदू के रूप में मरूंगा नहीं।
जी। जी बिल्कुल।
और आखिरकार वो हिंदू धर्म को हमेशा के लिए ठुकरा देते हैं और तथागत बुद्ध जो न्याय, समता, बंधुता का, मैत्री का रास्ता दिखाते हैं, बौद्ध धर्म की तरफ बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर बढ़ते हैं और चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को वो बौद्ध धर्म की दीक्षा लेते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी ज़िंदगी में उसके बाद में हिंदू धर्म के प्रति कोई अपनी आस्था जाहिर नहीं किया।
हम्म।
हम देखते नहीं है कि उन्होंने कभी किसी तरह का कर्मकांड किया हो या कुछ बहुत बार किसी तरह की कोई रिचुअल किया हो।
जी जी। जी।
बाबा साहेब की ज़िंदगी में वो देखने को नहीं मिलता।
जी जी।
इनफैक्ट जो श्राद्ध होते हैं जिसको आप बहुत सारे हिंदू लोग मनाते हैं, सब एस सी एस टी सब लोग मनाते हैं कि वो पितरों की पूजा होती है, पूर्वजों को खाना खिलाया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो एक बार का किस्सा है कि माता रमाई जो है वो बॉम्बे वाला घर था उनका, राजगृह जो अभी म्यूज़ियम है, उसमें बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर से उन्होंने कहा कि अभी भी वो चल रहे हैं श्राद्ध, तो मैं पितरों के लिए कुछ आयोजन करना चाहती हूँ, तो कुछ किया जाए, कुछ पूजा पाठ की जाए।
जी। जी।
तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने जो है उनको कहा कि अगर यही सब करना है तो एक काम करो, तुम ना बढ़िया सा मटन बनाओ। <laughs> और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने मटन बनाया, बल्कि खुद वो बहुत कुकिंग का उनको शौक था तो वो खुद उसमें शामिल हुए, मटन बनाया।
हम्म। हम्म।
और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर वहाँ रहने वाले जो हॉस्टल के दलित छात्र थे, जो अछूत जातियों के लोग थे, उनको बच्चों को वो बुला के लाए और उनको भरपेट खाना खिलाया, उनको एकदम अच्छे से मटन खिलाया, बढ़िया घर का बना हुआ खाना खिलाया और बोला कि ये अच्छी चीज़ है, ये हमारे बच्चों को भला करेगी, ना कि ये।
जी। जी। हम्म।
और बहुत समझने वाली बात है ना कि जिन लोगों ने तुम्हारे लोगों को यहाँ जीते जी पानी नहीं पीने दिया, वो स्वर्ग में तुम्हारे दिए हुए पकवान खिलाएंगे क्या?
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
वो स्वर्ग में जो तुम भेज रहे हो वो देने देंगे, वो हिस्सा देंगे तुम्हारे लोगों को? तो बिल्कुल नहीं देंगे।
ये समझने वाली बात है।
समझने वाली बात है। तो वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की ज़िंदगी में ऐसे अनेकों किस्से हैं कि वो धर्म को नकारते हैं और वो जो न्यायप्रिय धर्म है, बाबा साहेब ने कहा ना, मैं एक ऐसे धर्म को मानता हूँ जो समता, न्याय, बंधुता की बात करता है।
जी।
और वो धर्म कौन है? वो तथागत बुद्ध का धर्म है, क्योंकि वो वो धर्म ईश्वर वाला धर्म नहीं है। वो तथागत बुद्ध कभी नहीं कहते कि मैं मुक्ति दाता हूँ, वो कहते हैं मैं मार्ग बताने वाला हूँ, मुक्ति का मैं मैं आपको रास्ता बताऊंगा, मैं जीवन जीने का तरीका बताऊंगा। तो तथागत बुद्ध की शिक्षाओं पर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने धर्म को अपनाया था। वो मुक्ति के लिए या किसी ईश्वर की प्राप्ति के लिए धर्म में नहीं गए थे।
जी।
तो ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की जो बात का सहारा लेके कह देना कि भाई उन्होंने भी तो आंदोलन किया था एंट्री का, अभी उसमें जा रहे हैं तो उसमें क्या बुराई है, ये दरअसल मुझे लगता है बहुत सतही बात है, बहुत ऊपरी लेवल की बात है, क्योंकि गहराई से जब आप अध्ययन करेंगे तो आपको समझ आएगा कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने मंदिरों के लिए कभी लड़ाई नहीं लड़ी।
हम्म।
मान्यवर कांशीराम साहब को देखिए, वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के आंदोलन को घर घर तक लेके गए।
जी।
वो कहते हैं, उनका बयान है कि मंदिर मस्जिद की लड़ाई नहीं है हमारी, हमारी लड़ाई है स्कूल और कॉलेज की।
जी।
तो मान्यवर कांशीराम साहब कहते हैं कि भाई हमारी लड़ाई मंदिर मस्जिद की नहीं बल्कि स्कूल और कॉलेज की है। तो आज हमें स्कूल और कॉलेज आने की ज़रूरत है कि कैसे हमारे बच्चों को स्कूल कॉलेज में परेशान किया जा रहा है, कैसे उनके स्कॉलरशिप्स को रोक दिया जाता है, कैसे नई जो एजुकेशन पॉलिसी है उसमें हमारे बच्चों के लिए तमाम तरीके के अवसर छीन लिए गए हैं, शिक्षा का बाजारीकरण हुआ है, हमारे बच्चे महंगी फीस दे के नहीं पढ़ पा रहे हैं, सरकारी स्कूलों को, सरकारी कॉलेजों को, यूनिवर्सिटीज़ को बंद किया जा रहा है, बर्बाद किया जा रहा है।
बिल्कुल।
तो ये हमारे लिए चिंता का विषय होना चाहिए। मंदिरों में एंट्री मिले ना मिले, मतलब इस पे तो मुझे लगता है कि कोई बहुत चिंता हमको नहीं करनी चाहिए। हालांकि जिनकी आस्था है वो बेचारे निश्चित तौर पे परेशान होते हैं, लेकिन कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि आप वहाँ करने क्या जाते हो जहाँ आपको लात पड़ती है, जहाँ आपको अपमान झेलना पड़ता है, जहाँ आपके साथ में नाइंसाफ़ी होती है, आपको डांट के गाली दे के भगा दिया जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अपमान जहाँ मिलता है, बेइज्जत होने के लिए वहाँ क्यों जाना भाई, नहीं जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। सुमित, अगर हम आज के समय की बात करें तो राष्ट्रपति, आदिवासी राष्ट्रपति Droupadi Murmu जो है मंदिर के गर्भगृह में जा रही हैं।
जी। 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 हाँ।
केरल में जो है दलित पुजारी बनाए जा रहे हैं, यानी हिंदू धर्म जो है वो कहीं तो सुधार कर रहा है अपने अंदर, है ना, माना जा सकता है इस चीज को देख के।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो क्या वो अपनी जब गलतियों को सुधार रहा है या अपनी गलतियों को ठीक कर रहा है हिंदू धर्म, तो क्या हमको इसका स्वागत नहीं करना चाहिए?
आ, ज़रूरी सवाल है मोहित ये, इसका जवाब मुझे लगता है कि आ, एकदम बहुत छोटे शब्दों में नहीं दिया जा सकता, थोड़ा सा समय लेके मैं बताऊंगा कि आ, हिंदू धर्म का अगर आप इतिहास देखेंगे, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि जो व्यक्ति अपना इतिहास नहीं जानता वो कभी इतिहास नहीं बना सकता, इसलिए उनके वाक्य को समझते हुए हमको इतिहास को जानना बहुत ज़रूरी है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी।
हिंदू धर्म के ही लोग कहते हैं कि हिंदू धर्म सनातन धर्म सबसे पुराना है, सबसे प्राचीन धर्म है, दुनिया के बाकी धर्म सब बाद में आए, सबसे प्राचीन धर्म हमारा ही धर्म है।
जी।
ये लोगों का दावा है, उन्हीं की बात को मैं दोहरा रहा हूँ, मैं कुछ नहीं कह रहा उस बारे में।
हम्म हम्म।
अब उनके इतिहास के हिसाब से मानव सभ्यता को जब हम देखते हैं तो हड़प्पन सभ्यता को ले लें या ईसा को एक एक डेट डेडलाइन हम लोग मान लेते हैं, तो करीब पाँच हज़ार साल का इतिहास इंसान का मिलता है कि सभ्यता बनी बिगड़ी ये हुआ, तो पाँच एक हज़ार साल की इतिहास हमको ओवरऑल देखने को मिलती है।
जी। जी। हम्म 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 यस।
इन पाँच हज़ार सालों में हिंदू धर्म में कोई कभी कोई सुधार हुआ नहीं।
बिल्कुल।
दुनिया के तमाम धर्म जो हैं वो इसलिए फले फूले, इसलिए उनका विस्तार हुआ कि उन्होंने सुधार किए और वो दुनिया में इंसानियत को आगे बढ़ाते गए।
जी।
इंसानियत के साथ साथ उन्होंने मानवता के लिए, कल्याण के लिए काम किया।
जी।
और आप चाहे क्रिश्चियनिटी को देखें, इस्लाम को देखें, ये इनके इतिहास, इस, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी के इतिहास निश्चित तौर पर बहुत ही क्रूर रहे हैं, बहुत ही हिंसक धर्मों का इतिहास इनका रहा है। दुनिया में बहुत लड़ाइयाँ इन धर्मों की वजह से हुई है। लेकिन बाद में आप देखेंगे तो इन्होंने कल्याणकारी रूप भी अपनाया।
जी।
चाहे आप क्रिश्चियनिटी का देखें कि वो लोग आते थे तो मिशनरी लोग लेके आते थे, स्कूल कॉलेज खोलना, लोगों की भलाई करना, सेवा का काम करना, और वो तमाम तरीके के काम करते थे।
हम्म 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 हम्म
इसी तरह से इस्लाम में भी आप देखेंगे वो रोज़े रखने का चाहे चलन हो कि रोज़े रखो और अपने हिस्से का खाना गरीबों में तकसीम कर दो, या अपने हिस्से का जो इनकम है उसका हिस्सा कुछ दे दो।
हम्म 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 हम्म
इसी तरह से सिखिज़्म में भी है कि अपनी इनकम का कुछ हिस्सा दे दो।
हम्म
तो तमाम धर्मों में कुछ कुछ इस तरह की चीज़ें हैं और लोगों ने उसको कल्याणकारी चीज़ों के लिए अपनाया भी।
हम्म
और उस वजह से आप देखेंगे इस्लाम भी दुनिया के इतने सारे मुल्कों में फैला, क्रिश्चियनिटी भी इतने सारे मुल्कों में फैला।
हम्म हम्म जी।
वो दबाव की वजह से भी लोगों ने अपनाया और फिर स्वेच्छा से भी अपनाया, दोनों कारण है उसमें।
जी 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 बिल्कुल।
मैं ये नहीं कहूँगा कि वो इतने अच्छे धर्म थे कि इसलिए सब भी हो गए, उसके तमाम कारण हैं। साम्राज्यवादी दौर में भी लोगों ने अपनाया।
जी।
लेकिन हिंदू धर्म भारत से बाहर क्यों नहीं निकल पाया? पड़ोसी राज्यों में भी नहीं निकल पाया। आप बाकी अमेरिका तो छोड़ दीजिए, इंग्लैंड तो छोड़ दीजिए कि वहाँ क्यों नहीं गया।
हम्म हम्म
आप नेपाल को मानते हैं कि चलो वो हिंदू धर्म को मानने वाला है, भूटान हो गया, बांग्लादेश हो गया, आपका श्रीलंका हो गया, आपके पड़ोसी मुल्क हो गए ना, अफगानिस्तान हो गया, आप वहाँ पे भी नहीं है।
जी।
आपके अंदर ऐसी कुछ तो बुराई होगी ना कि आप अपनी अपने घर की दहलीज को लांघ के कहीं पे नहीं जा पाए, आपको कोई क्यों अपना नहीं पाया। उसकी वजह यही है कि हिंदू धर्म दरअसल परोपकारी धर्म नहीं रहा।
बिल्कुल।
हिंदू धर्म ने हमेशा अपने ही समाज में गैर बराबरी को सैद्धांतिक मान्यता दी है। आप देखिए हिंदू धर्म की जो जो उनके नियम हैं वो बुनियादी तौर पर इंसान और इंसान में फ़र्क को कानूनी मान्यता देते हैं। बाकी दुनिया के जो धर्म हैं वो कोई भी धर्म इंसान और इंसान में बंटवारे को अपनी धार्मिक मान्यता नहीं देता।
जी।
आप इस्लाम की बात करें, आप सिखिज़्म की बात करें, आप क्रिश्चियनिटी की बात करें, आप बुद्धिज़्म की बात करें, आप जुडाइज़्म की बात करें, किसी भी आप रिलीजन को ले लीजिए, एक इंसान बड़ा है, एक इंसान छोटा है, ये मान्यता धार्मिक तौर पर स्वीकृत नहीं है किसी भी धर्म में।
जी।
लेकिन आप हिंदू धर्म में आप आएंगे, हिंदू धर्म में आप जो है ऋग्वेद का पुरुष सूक्त दसवां मंडल आप पढ़ेंगे उसमें तो उसी में लिखा है कि विराट पुरुष ब्रह्मा के मुंह से जो है वो ब्राह्मण पैदा हुए, भुजाओं से क्षत्रिय पैदा हुए, पेट से जो है वो वैश्य पैदा हुए और जो पैर हैं उनसे शूद्र पैदा हुए।
जी। शूद्र। जी।
और मैंने ये सृष्टि ऐसी बनाई है, मैंने समाज को ऐसा बनाया है, इसलिए इसका पालन करो।
हम्म हम्म
गीता में आप देखें, गीता के आप श्लोक देखेंगे तो गीता में यही कहते हैं कि मैं विराट पुरुष कृष्ण, मैंने सृष्टि को गुण कर्म के हिसाब से इस चतुर्वर्ण के सिस्टम में बांट दिया है और इस बांटने के हिसाब से ही समाज को अपना काम करना चाहिए।
हम्म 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 जी।
तो धार्मिक मान्यता है, यानी धर्म उसको वैलिडिटी देता है।
जी।
बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर कहते हैं कि हिंदू धर्म चार मंजिला इमारत की तरह है।
जी।
इस चार मंजिला इमारत में जो जहां पैदा हुआ है वो वहीं मरेगा, क्योंकि इसमें एक इमारत से एक मंजिल से दूसरी मंजिल में जाने के लिए कोई सीढ़ी नहीं है।
जी।
ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर कहते हैं। क्यों नहीं है?
जी।
क्योंकि आप देखिए, आप धर्म बदल सकते हैं, आप हिंदू से मुसलमान हो सकते हैं, लेकिन आप ब्राह्मण से दलित नहीं हो सकते और दलित से आप ब्राह्मण नहीं हो सकते।
बिल्कुल।
तो ये हिंदू धर्म की जो एक बुनियादी चीज़ है कि हिंदू धर्म में गैर बराबरी को धार्मिक मान्यता है। इसीलिए धार्मिक रूप से आप जब देखेंगे तो हिंदुओं में कभी परोपकार की भावना उस तरह से नहीं रही। हिंदू लोग मानते हैं कि जन्म के कारण, कर्म के कारण आपको इसमें जन्म मिला है। दलितों को ये कहा गया कि तुमने पिछले जन्म में, पुराने जन्म में जो है बुरे काम किए थे, पाप किए थे, इसलिए से तुम शूद्र पैदा हुए हो, तुम दलित पैदा हुए, अछूत पैदा हुए हो, ये कहा गया। अच्छे काम किए गए तो हम जो है ब्राह्मण क्षत्रिय पैदा हो गए, ये लोगों को बताया गया।
जी।
और लोग जब पीड़ा में थे, जब लोगों के साथ में कुछ परेशानियाँ थी, तो उनकी भलाई के लिए काम नहीं किया गया। अभी भी आप देखें जो लोग गरीब होते हैं, जो परेशान होते हैं, बीमार होते हैं, तो ये कह दिया जाता है कि ये इसके पुराने कर्मों का, पापों का फल है, ये उसकी नियति है।
जी।
ये आप देखेंगे वैसी भावना नहीं है लोगों में, खासकर जो हिंदू धर्म में आस्था वाले लोग हैं, कि वो परोपकार कल्याणकारी भावना से जाएं और लोगों का भला करें।
हम्म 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 हम्म।
वो इस चक्कर में ज़रूर आप ये काम करते हैं कि मैं अगर भला करूंगा तो मुझे पुण्य मिलेगा अगले जन्म में, या मुझे स्वर्ग में जाके इसका फ़ायदा मिलेगा। तो वो कहीं ना कहीं एक लालच की भावना होती है, लालच का भाव होता है।
एक मजबूरी, एक लालच का जो है, हाँ।
तो इसी वजह से आप देखेंगे कि हिंदू धर्म में पुराने सालों में, इतने पाँच हज़ार साल के इतिहास में कभी अगर ये सच है, मान लिया जाए कि पाँच हज़ार साल पुराना धर्म है, उस पर भी संशय है, आ, वो कभी भी परोपकारी नहीं रहा, इसलिए उसका विस्तार नहीं हुआ, इसलिए वो सिमट के रह गया, इसलिए लोगों का उसे मोह भंग हुआ। बड़ी संख्या में जो अछूत जातियां थी उन्होंने, शूद्र अतिशूद्र जातियां थी, उन्होंने हिंदू धर्म को छोड़ा, दूसरे धर्मों को अपनाया, और अब ये चलन लगातार बढ़ रहा है। अब देखें आप जो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को मानते हैं, तथागत बुद्ध को मानते हैं, मान्यवर कांशीराम साहिब को मानते हैं, राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले को मानते हैं, शाहू जी महाराज को मानते हैं, सावित्री माई को मानते हैं, वो लोग लगातार आप देखें चौदह अक्टूबर को जो है वो धम्म दीक्षा लेते हैं।
जी। हम्म हम्म।
वो बड़ी संख्या में हमारे देश में देखिए बौद्ध धर्म की तरफ दीक्षा समारोह होता है और लोग अपना धर्म परिवर्तन कर लेते हैं, हिंदू धर्म को छोड़ देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
उसी तरह से आप देखें मिशनरीज जो क्रिश्चियनिटी के जो लोग चलाते हैं तो लोग क्रिश्चियंस बन रहे हैं, लोग इस्लाम को अपना रहे हैं, तो हिंदू धर्म को लोग छोड़ रहे हैं।
हम्म हम्म।
लोग जो खासकर दलित जातियां हैं, ओबीसी जातियां हैं, वो अब इसके प्रभाव से बाहर आ रही हैं। तो अब धीरे धीरे मैं ये समझ रहा हूँ कि ये इनकी मजबूरी है। जिस सुधार की आप बात करो, आप जिससे सुधार कह रहे हो ना कि वो केरल में दलित को पुजारी बना दिया, आपको एक व्यक्ति को जो जो आपके जैसे हार्ड मांस का बना हुआ है, आपके जैसा चेहरा है, आपके जैसे नाखून है, आपके जैसे बाल उसके आते हैं, आपके जैसा होठ है, आपके जैसी सब कुछ उसकी शारीरिक संरचना है, खून आपके जैसा है, उस व्यक्ति को आपको पुजारी बनाने में पाँच हज़ार साल लग गए।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो ये आपको समझने के लिए काफ़ी है कि आप कितने कितने पुरातन पंथी हैं, कितने आप रूढ़िवादी हैं, कितने आप कट्टरवादी हैं कि आप बदलाव नहीं चाहते हैं। और ये बदलाव अभी मजबूरी है क्योंकि दलित बहुजन समाज जाग रहा है, वो छोड़े ना हिंदू धर्म को छोड़ के और अलग हो जाएं और आ, आ, वो अपने तथागत बुद्ध की तरफ लौट जाएं या बाकी धर्मों को ले जाएं या वो नास्तिक बन जाएं या धर्म के प्रति अब लोग धीरे धीरे जाग रहे हैं, इनकी जो अफीम है उसको चाटना बंद कर रहे हैं, चाशनी को चाटना बंद कर रहे हैं।
हम्म हम्म। जी जी।
तो ये उसका उसको रोकने की कोशिश है कि धर्म में एक मैसेज दिया जाए कि देखिए हम तो जो है बहुत अच्छे धर्म हैं और सबको समान लेके चलते हैं और हमारे यहाँ तो कोई भेदभाव होता नहीं है।
हम्म हम्म।
देखिए एक महिला राष्ट्रपति बनी और उसको गर्भगृह में जाने का मौका दिया। तो इसलिए राष्ट्रपति के सहारे जो हिंदूवादी ताकतें हैं वो ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि हिंदू धर्म बहुत अच्छा है, आप छोड़ के मत जाइए।
जी।
यही एक कोशिश मुझे इसमें नजर आती है।
मैसेज से मुझे याद आया कि देश में इस वक्त चुनावी माहौल चल रहा है, है ना, लोकसभा चुनाव का माहौल चल रहा है और इस सियासी माहौल में Droupadi Murmu जी का, हमारे प्रेसिडेंट Droupadi Murmu जी का मंदिर जाना, क्या ये कोई सियासी संदेश तो नहीं है?
जी। हम्म। डेफिनेटली सियासी संदेश है क्योंकि जो हमारी राष्ट्रपति महोदय हैं वो बीजेपी की ही हिस्सा हैं, बीजेपी की कार्यकर्ता रही हैं, उसके पदाधिकारी रही हैं, फिर राज्यपाल रही और फिर राष्ट्रपति बनी।
जी। जी।
तो क्योंकि चुनाव चल रहा है, अगर हमारी राष्ट्रपति महोदया को उन्होंने इतना ही सम्मान देना है कि वो सबसे सर्वोच्च पद है, भारत के संविधान के मुताबिक राष्ट्रपति का सबसे बड़ा पद होता है, उससे बड़ा कोई पद नहीं है, और एक महिला हैं, आदिवासी महिलाएं दावा करते हैं कि हम सबसे महान देश बन गए हैं, हमने एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति बनाया।
जी। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो उन आदिवासी महिला राष्ट्रपति को, Droupadi Murmu जी को, जब ram mandir का उद्घाटन हुआ था उसमें क्यों नहीं बुलाया?
बिल्कुल, सोचने वाली बात है।
जब सोचने वाली बात है ना कि राष्ट्रपति का ना जाना और प्रधानमंत्री का जाना, जबकि प्रधानमंत्री उनसे छोटा पद होता है।
बिल्कुल, इनफैक्ट इस बात का विरोध भी काफी लोगों ने किया था।
काफी विरोध हुआ कि आपने प्रधानमंत्री जो हैं, जो कि पद में छोटे हैं राष्ट्रपति से, नीचा पद है उनका, वो चले गए, वो पूरा राम में बनाया, सवर्णीकरण उसका किया गया, उसको एक पॉलिटिकली चुनावी उसको एजेंडे के तौर पे पेश किया गया और ram mandir के नाम पे वोट भी मांगे जा रहे हैं।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म
हमारी राष्ट्रपति महोदया को ram mandir में नहीं बुलाया गया, उसके उद्घाटन समारोह में पूजा में नहीं बुलाया गया।
हम्म। हम्म।
अब चूंकि वोट डाले जा रहे हैं, दो चरण का वोट हो चुका है, वोटिंग हो चुकी है, और जो वोटिंग जो बिहेवियर है लोगों का वो समझ में आ रहा है कि इस बार modi लहर नहीं है, वो लोगों में एक्साइटमेंट नहीं है modi को लेके।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये ये हमने देखा।
हम तमाम वहाँ पर में घूम रहे हैं, पूरे यूपी में हम लोगों ने ट्रैवल किया है, तो लोगों में एक्साइटमेंट नहीं है।
जी।
अब एक्साइटमेंट नहीं है तो फिर धर्म के नाम पे लाया जाओ। और इनफैक्ट ये इंटरेस्टिंग बात है मोहित कि ram mandir की लहर भी नहीं है, modi वो भी नहीं है, modi लहर तो है ही नहीं, बल्कि ram mandir की लहर भी नहीं है, वो भी ठंडा हो गया।
वो भी नहीं है। यस।
22 जनवरी को हुआ था, इस, इस अब जाओगे तो कोई बहुत बड़ा मुद्दा आपको चुनाव में देखने को नहीं मिलेगा।
तो ये दोबारा याद तो नहीं दिला रहे?
ram mandir याद दिलाने की कोशिश है, सीधी सी बात है, याद दिलाने की कोशिश है कि ram mandir बना, राष्ट्रपति गए हैं, अब उसका दिन भर टीवी पे दिखाना, फिर खासकर ये बताना कि गर्भगृह में पूजा की है, आदिवासी महिला ने की है, ये बार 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 क्यों बताई जा रही है ये बात?
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये मैसेज देने की कोशिश है कि चुनाव में उसका फ़ायदा मिले। जो दलित बहुजन आदिवासी समाज के लोग बीजेपी से नाराज़ हैं, बीजेपी की चालों को समझ चुके हैं, बीजेपी ने जैसे उनकी अकमारी की है, क्योंकि आप देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने जितने सरकारी कंपनियों को बेचा, जितने पीएसयूज को प्राइवेटाइज किया, उन सब में एससी एसटी ओबीसी का रिजर्वेशन लागू था, उन सब में उनको रिजर्वेशन मिलता था, लेकिन उन्होंने उनको बेच दिया तो उनका रिजर्वेशन खत्म हो गया।
जी।
जो सरकारी यूनिवर्सिटीज़ थी, जो सरकारी कॉलेज थे, उनको बर्बाद किया गया। वहाँ पर हमारे बच्चे सस्ती फीस दे के पढ़ सकते थे, अब नहीं पढ़ सकते। स्कूलों को बंद किया गया, हमारे बच्चों की शिक्षा पर कितना बुरा असर डाला गया, हमारे लोगों के लिए कितनी ज़्यादतियाँ बढ़ी, उत्पीड़न लगातार बढ़ा। 2014 में 40,000 केस थे शेड्यूल कास्ट पे, 2022 में 57,000 से ज़्यादा केस हैं, 17,000 ज़्यादा केस जो एनुअली दर्ज हो रहे हैं। तो ये तमाम तरीके की जो उत्पीड़न बढ़े, लोगों ने समझा कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। दलित बहुजन समाज जो है संविधान को बचाने की लड़ाई लड़ रहा है, वो संविधान को बचाना चाहता है।
जी।
और जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के जो सहयोगी उम्मीदवार हैं, जो उनके साथ पार्टी के सांसद हैं, वो कहते हैं ना कि 400 पार हमको चाहिए।
जी।
क्यों चाहिए?
जी।
क्योंकि हम फिर मन मुताबिक संविधान को बदल सकते हैं। तो संविधान बदलने का वही लोग दावा करते हैं, हम लोगों ने तो नहीं किया।
हम्म।
हमारे लिए तो संविधान एक, जैसे आपके लिए ram mandir एक पूजनीय चीज़ है, वैसे हमारे लिए संविधान एक पूजनीय चीज़ है, क्योंकि वो हमारा रक्षा कवच है, वो हमारे लिए एक सेफ्टी इक्विपमेंट है।
बिल्कुल। जी।
अगर वो ना हो तो आप हमारा क्या हाल करेंगे, ये हमने इतिहास में देखा है। तो इसलिए संविधान के प्रति हमारी वैसी आस्था है। तो ये चुनावी माहौल में नरेंद्र modi और तमाम बीजेपी के जो लोग हैं, उन्होंने सोचा होगा कि भाई अब माहौल बन नहीं रहा, तो प्रधानमंत्री को अब भेजेंगे तो आचार संहिता लगी हुई है, तो रिमाइंड करा दिया जाए, तो राष्ट्रपति को भेज दिया जाए, तो राष्ट्रपति महोदया चली गई क्योंकि बीजेपी में है, जाहिर सी बात है।
जी। लोगों को रिमाइंड करा दिया जाए। हम्म।
लेकिन राष्ट्रपति महोदया बहुत अच्छी हैं और हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं। उन्होंने कई मामलों में, चाहे वो जजों के अपॉइंटमेंट को लेके हो या जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में जो दलित बहुजन बैकग्राउंड के बच्चों के साथ में जो उत्पीड़न है उसको लेके, उन्होंने बहुत चिंताएं जाहिर की हैं और उनकी बहुत अच्छी हैं।
जी जी जी।
मतलब रामनाथ कोविंद से ज़्यादा अच्छी राष्ट्रपति साबित हो रही हैं Droupadi Murmu अभी तक, तो इसलिए हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं। लेकिन चूंकि वो एक सियासी व्यक्ति हैं, राजनीतिक व्यक्ति हैं, तो राजनीति में उनका इस्तेमाल तो किया ही जाएगा, इसीलिए वो पद पर भी उनको आसीन किया गया। एक मैसेज देने की कोशिश है कि दलित बहुजन समाज जुड़े बीजेपी से और ये दिखाया जाए कि हमने आपके समाज की महिला को बनाया, ram mandir में ले गए, ये ले लिया, वो ले लिया।
हम्म हम्म। जी जी।
लेकिन मुझे लगता है कि दलित बहुजन समाज को अगर आप इतना वो समझते हैं कि वो इतने बेचारे एकदम नादान हैं <laughs> कि आप कुछ भी करो अगर वो आपके झांसे में आ जाएंगे, तो ऐसा समझना इनके ऊपर भारी पड़ेगा।
हम्म। बिल्कुल।
हमारे लोग समझदार हैं और अपने वोट के अधिकार को बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत मेहनत से वोट का अधिकार हमको दिया है, उसका सही इस्तेमाल करेंगे और इनके झांसे में तो नहीं आएंगे। इसलिए राष्ट्रपति जाएं, प्रधानमंत्री जाएं, मुख्यमंत्री जाएं, जिसको जाना है चले जाएं। यूपी में फ़िलहाल या देश में कहीं पे अभी ram mandir या modi लहर का तो कोई जिक्र मुझे तो देखने को नहीं मिलता।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन सुमित, अगर हम देखें आज भी जो है दलित बहुजन लोग मंदिरों की दौड़ लगा रहे हैं, भजन कीर्तन कर रहे हैं और बहुत सारे लोग जो है अंधविश्वास और पाखंड के में फंसे हुए होते हैं।
जी।
तो हम लोग जो हैं इन लोगों को, दलित बहुजन लोगों को पाखंड से बाहर कैसे ला सकते हैं?
आ, बिल्कुल मोहित, ये मतलब एक विडंबना है हमारे समाज की कि जिन लोगों का भला कभी किसी देवी देवता ने नहीं किया। मैं अक्सर कहता हूँ कि जब आपको सार्वजनिक तालाबों से पानी नहीं पीने दिया जाता था, जब आपको स्कूल में पढ़ने नहीं दिया जाता था, तो तब आपके लिए कोई देवी देवता नहीं आया।
जी। बिल्कुल।
आप कहते हैं कि सरस्वती जो हैं वो विद्या की देवी हैं, आप कहते हैं हमने मान लिया, चलिए, तो हम पूछते हैं कि हे देवी, आप जब गुरुकुल में शिक्षा दे रही थी तो आपने ये क्यों नहीं कहा कि मैं शूद्रों के बच्चों को, अछूतों के बच्चों को भी पढ़ाऊंगी?
हम्म।
आप तो देवी हैं, आपके लिए तो सब बराबर होने चाहिए थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपने कभी भी ये नहीं कहा कि मैं सबको पढ़ाऊंगी। आपने सिर्फ एक जाति, ब्राह्मण जाति के बच्चों को गुरुकुल में शिक्षा दी, उन्हीं को पढ़ाने की कोशिश की, हमको बाहर रख दिया।
हम्म। हम्म। जी जी।
आ, ऐसा क्यों किया? हमारा सवाल है। आप नहीं आई उस समय हमको बचाने के लिए।
जी।
लक्ष्मी को आप कहते हैं कि धन की देवी हैं, हमने मान लिया, आप हम लक्ष्मी को धन की देवी मान लेते हैं, तो हम कहते हैं हे देवी हमारे लोग इतने गरीब क्यों हैं? सबसे ज़्यादा गरीब हमारे देश में हमारे दलित बहुजन समाज के लोग हैं जो गरीबी रेखा से नीचे ज़िंदगी जीने को मजबूर हैं। तो सबको धन दिया, हमारे लोगों को धन क्यों नहीं दिया? तो ये बुनियादी सवाल हैं कि जब इतिहास में हमारे साथ दरिंदगी हो रही थी, जब पेशवाई राज में गले में मचकी टांग के चलते थे, पीछे झाड़ू बांध के चलते थे कि जब चलें तो तुम्हारे पैरों के निशान भी मिट जाएं, किसी के ऊपर तुम्हारी छाया पड़ जाए तो वह अशुद्ध हो जाए, उसको गंगा स्नान करना पड़े, तुम्हारे पैर में घुंघरू बांध दो कि आवाज़ से चल के आवाज़ आएगी तो दूर से ही कोई उसमें अलर्ट हो जाए और उसको अपवित्र होने से वो बच जाए। तो कभी किसी देवता ने, कितने तैंतीस हज़ार करोड़ कितने देवी देवता बताते हैं ये, कभी वो नंबर भी ऊपर नीचे होता रहता है, कभी कोई पैंतीस हज़ार बताता है, कभी कोई तैंतीस हज़ार बताता है।
जी। <laughs>
तो वो इतने सारे देवी देवता थे, हमारी रक्षा के लिए कोई भी नहीं आया। इतने देवी देवता एक तरफ थे, इतने हज़ार करोड़ों देवी देवता एक तरफ थे, तैंतीस हज़ार करोड़ देवी देवता एक तरफ थे, और एक तरफ था हमारा एक महामानव बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर अकेला व्यक्ति था जो हमारे लिए प्रोटेक्शन में खड़ा हुआ, जिसने हमारे सिर पे हाथ रखा, जिसने हमारे लिए आरक्षण की सुविधा दी, जिसने हमें पढ़ने लिखने का अधिकार दिया, जिसने हमें जीवन का अधिकार दिया, जिसने हमने हमें गरिमापूर्ण ज़िंदगी जीने का अधिकार दिया।
जी। जी। जी जी।
तो इसलिए बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर हमारे असली भगवान है। भगवान ये नहीं कि वो हमें मुक्ति दे देंगे, भगवान भगवान वो कि उन्होंने हमको ज़िंदगी जीने का अधिकार दिया।
जी।
उनकी बदौलत आज मैं और आप ये अच्छा कोट पहन के, कपड़ा पहन के बात कर पा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए हमें अपने असली भगवान को पहचानना चाहिए।
बिल्कुल।
हम बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के सामने मोमबत्ती जलाते हैं, दिया जलाते हैं, तो हम ये थोड़ा ही सोचते हैं कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर हमारी बीमारी को दूर कर देंगे, या हम गरीब है तो हम अमीर हो जाएंगे, चमत्कार कर देंगे, या मेरे को पढ़ना लिखना नहीं आ रहा तो मुझे मैं पास हो जाऊंगा।
बिल्कुल।
ये नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारा उनके प्रति भाव है, हमारा उनके प्रति प्यार है, मोहब्बत है बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के प्रति कि आप हैं तो हम हैं।
बिल्कुल।
हम बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की बदौलत अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, सम्मान से जी रहे हैं।
हम्म।
अभी भी हमारे लोगों के साथ तमाम तरीके की तकलीफ़ें हैं, लेकिन दिल में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का नाम लेके प्यार मोहब्बत के साथ में, नाइंसाफ़ी के साथ में, ऐसी कौन सी कौम है जिसके साथ इतनी ज़्यादती हुई? इतिहास उठा के देखिए, इतना अन्याय हुआ, लड़ते रहे।
जी।
फाइटर कौम है, लगातार लड़ती रहती है अन्याय के खिलाफ और लड़ती रहती है।
जी।
इसलिए हमें अपने असली भगवान बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को पहचाना चाहिए। कोई भी देवी देवता, कोई भी महात्मा, कोई भी जो इनके धार्मिक प्रतीक हैं, मंदिर है, मस्जिद है, ये हमारा भला नहीं कर सकते। मंदिर मस्जिद की लड़ाई हमारी नहीं है, हमारी लड़ाई स्कूल और कॉलेज की है, हमारी लड़ाई शिक्षा की है, हमारी लड़ाई बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के सपनों का भारत बनाने की है।
जी।
मुझे लगता है उसी पर हमें ध्यान देना चाहिए, बाकी सारी बातें फिजूल हैं।
जी। जी जी सुमित, आपने बहुत सही कहा, बाबा साहब हैं तो हम हैं। आपका बहुत शुक्रिया, और आपसे चर्चा करने पर हमें लगता है कि हमारे दर्शकों तक बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पहुंची होगी और उन्हें एक समझ बनाने में आसानी रही होगी।
बिल्कुल। आप भी बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, बातचीत कैसी लगी, इस पर आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर हम तक पहुंचाएं।
जी। जी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें।
और अंत में एक छोटी सी अपील।
साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और न्यूज़ बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है news Beak foundation, account number है 023588700000640। IFSC code है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place, दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।